Hey guys, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. So guys, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं, आज का पेपर हुआ है SSC JE का एग्ज़ाम हुआ है, जिसके अंदर जीके मैकेनिकल और रीजनिंग के क्वेश्चंस पूछे गए थे। कुछ क्वेश्चंस मुझे रीजनिंग के देखने जीके के देखने को मिले हैं। फर्स्ट शिफ्ट में किस प्रकार का पेपर रहा है, लेवल क्या रहा है, तो लेवल का आपको बता दूं ईजी टू मॉडरेट लेवल रहा है। आज का जो पेपर है लगभग मॉडरेट लेवल ज़्यादा रहा है, यानी कि ईजी टू मॉडरेट। कुछ क्वेश्चन ईजी लेवल के भी थे, लेकिन कुछ क्वेश्चन मॉडरेट लेवल थे। अगर पाँच परसेंट क्वेश्चन की बात करें तो वो डिफ़िकल्ट लेवल के भी थे। तो अगर ओवरऑल बात की जाए तो जो आज का जो एग्ज़ाम का लेवल रहा है वो मॉडरेट लेवल का रहा है। किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनतीस अक्टूबर को फर्स्ट शिफ्ट के पेपर में, जो भी क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ ये सभी क्वेश्चन मेमोरी बेस्ड हैं। स्टूडेंट के द्वारा जो स्टूडेंट को याद थे उन्होंने व्हाट्सअप के थ्रू मेरे को भेज दिए थे और ज़्यादा क्वेश्चन नहीं मिले हैं, लेकिन जो भी क्वेश्चन मिले हैं मेमोरी बेस्ड हैं और आप सभी के सामने लेकर आ रहा हूँ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं यार तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस वीडियो का टारगेट रखते हैं हम वन थाउजेंड लाइक का, एक हज़ार लाइक का इस वीडियो का टारगेट रखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि डेली हम आपको आपकी सटीक एनालिसिस दिखाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइज, अब आ चुका हूं मैं अपनी स्क्रीन पर। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पहला सवाल है, मंत्रिमंडल का गठन कौन करता है? तो मंत्रिमंडल का गठन कौन करता है? तो राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री की सिफारिश पर, प्रधानमंत्री की सिफारिश पर कौन करते हैं? राष्ट्रपति महोदय क्या करते हैं? मंत्रिमंडल का गठन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि की गति धीमी किसमें होती है? देखिए ध्वनि की गति से इससे रिलेटेड, साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि जेई का आप एग्जाम दे रहे हैं तो आ, कोई बड़ी बात नहीं है, ये ऐसा क्वेश्चन तो बनेगा ही बनेगा। तो ध्वनि की जो स्पीड होती है सबसे पहले उसके बारे में बताता हूँ। तो ध्वनि की स्पीड सबसे ज़्यादा ठोस यानी कि सॉलिड में होती है, उससे कम होती है द्रव के अंदर, और उससे कम होती है गैस के अंदर। यानी कि जो ध्वनि की गति होती है सबसे ज़्यादा ठोस, फिर द्रव, गैस। तो ठोस, द्रव, गैस, इस तरीके से ध्वनि की गति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जराविक सेवन क्या है? तो जराविक सेवन क्या है? एक आर्टिफिशियल हार्ट है, कृत्रिम हृदय बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कृत्रिम हृदय, आर्टिफिशियल हार्ट बोला जाता है जराविक सेवन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से एक युग्म समाधान मिला है? तो इसका सही जवाब है ये एक युग्म समाधान, एक युग्म समाधान मिला है। तो ये मिला है कहाँ से? लोथल से। लोथल कहाँ पर है? आज की डेट में अगर लोथल की बात करें तो ये गुजरात में है। कहाँ पर है? गुजरात में है लोथल। और यहाँ गुज आ, आ, जो लोथल है इसमें सबसे बड़ा आ, जो आ, मतलब खेलने के सामान होते हैं उनका एक संग्रहालय खुलने जा रहा है। तो ये करंट का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला सागर किस देश में स्थित है? तो इसका सही जवाब है रूस में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? काला सागर रूस में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राज्य के महाधिवक्ता को नियुक्त कौन करता है? तो राज्यपाल करता है। और अगर महान्यायवादी की बात करें तो इनको कौन नियुक्त करते हैं? तो इनको नियुक्त करते हैं राष्ट्रपति महोदय। कौन करते हैं? राष्ट्रपति महोदय करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पड़ोसी देश भूटान का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो इसका सही जवाब है तीरंदाजी पड़ोसी देश राष्ट्र भूटान का राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीडीपी में सबसे ज़्यादा योगदान किस सेक्टर का होता है? तो इसमें सबसे ज़्यादा सर्विस सेक्टर का योगदान ज़्यादा रहता है। कंप्यूटर का क्वेश्चन देखने को मिला है तो एफ सेवन शॉर्टकट कुंजी का उपयोग होता है तो स्पेलिंग को चेक करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खंडाला पोर्ट का नया नाम क्या है? तो दीनदयाल पोर्ट है खंडाला पोर्ट का नया नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? तो 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। एक क्वेश्चन आया था 2019 का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसने जीता? तो शशि थरूर और नंद किशोर ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किसने बनाई? तो राम सुथार ने बनवाई। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की जो टोटल हाइट है, लंबाई है, वो कितनी है? 182 मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर कहाँ पर है? तो इंडोनेशिया में विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर है, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के जावा में। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक करके बता दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। मुझे मालूम है आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, नहीं किया तो अब आप कर लेंगे। Thank you for watching this video.